साथियों, आजादी के बाद महामिलावटी कांग्रेस के राज में पीढ़ियां बीत गई, दशकों बीत गए, लेकिन हमारे देश में मूलभूत सुविधाओं की कमी बनी रही। देश के साथ कांग्रेस की आपराधिक लापरवाही का ही परिणाम है कि जो काम आजादी के बाद पहले 25 साल में पूरा हो जाना चाहिए था, उसके लिए अब हमें 21वीं सदी में पूरी शक्ति लगानी पड़ रही है। भाइयों और बहनों, आप मुझे बताइए, आजादी के 25 साल में हर भारतीय के पास अपना खुद का घर, पक्का घर हो जाना चाहिए था या नहीं? होना चाहिए था कि नहीं? आजादी के 25 साल में, पहले 25 साल में हर भारतीय के घर में बिजली का कनेक्शन होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था? आप पूरी ताकत से जवाब दीजिए। ये सागर है। आजादी के 25 साल में हर भारतीय के पास शौचालय की सुविधा होनी चाहिए थी कि नहीं होनी चाहिए थी? हमारी माताओं और बहनों को साफ सुथरी जिंदगी और स्वच्छता मिलनी चाहिए थी या नहीं? आजादी के 25 साल में हर भारतीय के पास अपना बैंक खाता होना चाहिए था या नहीं? आजादी के 25 साल में हर भारतीय की रसोई धुएं से मुक्त होनी चाहिए थी या नहीं? आजादी के पहले 25 साल में हर भारतीय के लिए बेहतर स्वास्थ्य सुविधा सुनिश्चित होनी चाहिए थी कि नहीं? भाइयों और बहनों, जो काम बीसवीं सदी में आजादी के पहले 25 साल में नहीं हो सके, उसे अब हमारी सरकार 21वीं सदी में आजादी के 75 साल से पहले पूरा करने का लक्ष्य लेकर के काम कर रही है। साल 2022 तक जब आजादी के 75 साल होंगे, हर बेघर के पास उसका अपना पक्का घर हो, हर गरीब के पास शौचालय की सुविधा हो, हर घर में बिजली हो, हर घर में रसोई में गैस उपलब्ध हो, हर गरीब के पास आयुष्मान भारत का कार्ड हो, हर गांव सड़क से जुड़ा हो, ऐसी तमाम सुविधाओं के लिए हम दिन रात एक कर रहे हैं। भाई और बहनों, कांग्रेस और उसके साथियों ने जो जो काम समय पर नहीं किया, उसा उसे पूरा करने में आज देश की जो ऊर्जा, देश का जो पैसा, देश का जो संसाधन लग रहा है, उसके गुनहगार कौन है? कौन है गुनहगार? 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 सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस वाले गुनहगार हैं। मैं ये भी दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर कांग्रेस सत्ता में रहती तो ये काम भारत की आजादी के 100 साल तक भी पूरा नहीं करती, ये मैं विश्वास से कहता हूं।
साथियों, कांग्रेस के नामदारों ने अपने वंश का फायदा करने के लिए देश की कई पीढ़ियों के साथ अन्याय किया है। देश ने उन्हें जो समय दिया था उसका उपयोग नामदारों ने अपने भ्रष्टाचार और काले धन के भंडार को बढ़ाने के लिए किया। साथियों, मैंने कहीं पढ़ा कि राजस्थान के कांग्रेस के मुख्यमंत्री ने कहा कि मोदी तो एक्टर है, एक्टर। अब जिस पार्टी के नामदारों को रिमोट की इतनी आदत हो तो उसे हर कोई एक्टर ही नजर आएगा। चाहे रिमोट से सरकार चलानी हो या फिर रिमोट से वीडियो गेम खेलना हो, एक्टर से आगे ये लोग कुछ सोच ही नहीं पाते। और इसीलिए, इसीलिए एक प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग के समझदार होने के इंतजार में prime minister in waiting. Congress ने 10 साल तक, मुझे जो एक्टर कह रहे हैं उनको पता होना चाहिए, उन्होंने 10 साल तक इस देश पर एक एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर थोप दिया था। साथियों, क्रिकेट में जब दिन का खेल पूरा होने का समय, आखिरी ओवर बाकी हो एक दो, और कोई आउट होता है तो जो आखिरी नंबर का होता है उस खिलाड़ी को लाया जाता है और वो नाइट वॉचमैन का काम करता है। नाइट वॉचमैन भेजते हैं, जो अच्छे खिलाड़ी हैं उनको नहीं भेजते हैं। कांग्रेस को भी 2004 में उन्होंने सोचा नहीं था, अचानक मौका मिल गया। और जब अचानक मौका, मौका मिल गया तो राजकुमार की संभालने की स्थिति नहीं थी। खुद परिवार को राजकुमार पे भरोसा नहीं था, कांग्रेस को भरोसा नहीं तैयार था, और इसलिए राजकुमार तैयार होने तक परिवार का वफादार वॉचमैन बिठाने की योजना बनी।
और उन्होंने सोचा कि राजकुमार आज सीखेगा, कल सीखेगा, सब इंतजार करते रहे। भरपूर ट्रेनिंग देने की कोशिश भी की गई, लेकिन सब कुछ बेकार हो गया। लेकिन इस कोशिश में देश के 10 साल तबाह हो गए, बर्बाद हो गए। एक्टिंग पीएम रिमोट उनके पास नहीं था, कहीं और था। देश की चिंता छोड़ वो कुर्सी की चिंता में ही लगे रहे। 10 साल देश ने ऐसी सरकार देखी कि हर तरफ हताशा, निराशा फैल गई। आखिरकार 2014 में इन लोगों को देश की जनता ने निकालकर बाहर कर दिया।